Welcome students. तो इससे पहले वाली वीडियो में मैंने conjugate of a complex number और modulus of a complex number के बारे में बताया था और एग्जाम्पल के साथ बताया था। तो उस वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, आप वहाँ से देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे amplitude of a complex number, जिसे Argument भी कहा जाता है, argument of a complex number. तो इसे जानने से पहले हमें जानना पड़ेगा कि polar form of a complex number क्या होता है। ठीक है, एक Complex Number का एक अलग फॉर्म होता है जिसे polar form भी कहा जाता है। ये क्या होता है ये पहले हम देखेंगे। तो स्टूडेंट, जैसा कि मैंने इससे पहले वाले इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया था कि एक Complex Number को हम लोग इस तरह से लिखते हैं z equal to x plus i y, जिसे हम लोग इसका नॉर्मल फॉर्म कहते हैं ना, नॉर्मल फॉर्म या नॉर्मल इसका जो है रिप्रेजेंटेशन या इसका चेहरा कह लें। तो इसी तरह Complex Number को लिखने का एक और तरीका भी होता है जिसे हम polar form कहते हैं। और वो क्या है कि मान लीजिए z एक Complex Number है, ठीक है, तो अगर हम इस Complex Number को जो कॉम्प्लेक्स प्लेन है इस पे अगर हम एक पॉइंट से डिनोट करें, पॉइंट P से, तो हमें पता है कि पॉइंट P को हम किस तरह लिखेंगे, x कॉमा वाई, जहाँ पे x हो रहा है ये रियल पार्ट और y हुआ इसका इमेजिनरी पार्ट, है ना, इस तरह से। तो ये x और y क्या चीज़ है एक्चुअली, ये जो ओरिजिन होता है, ओरिजिन से यहाँ से और P से अगर हम यहाँ पे एक परपेंडिकुलर बनाते हैं तो O से M तक जो होगा ये होगा x और PM जो होता है ये होता है y। ठीक है, ये हमें पता है इजीली। अब हम क्या करें, हम मान लेते हैं कि जो ये पॉइंट P है इसका ओरिजिन से जो डिस्टेंस है इसको हम लोग R मान लेते हैं। ठीक है, let OP equal to R। ये जो OP है distance of the point P या distance of the complex number from origin, ठीक है, इसको हम लोग आर मान लेंगे। और यहाँ पर जो एंगल बन रहा है, जो पॉजिटिव एंगल बन रहा है, किसके साथ, एक्स एक्सिस के पॉजिटिव डायरेक्शन के साथ, तो इसको हम लोग थीटा मान लेंगे। और थीटा तब क्या होगा, पी ओ एक्स या पी ओ एम भी कह सकते हैं, इसको हम लोग थीटा मान लेंगे। ठीक है, थीटा मानने के बाद अब देखिए एक राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। इस राइट एंगल ट्रायंगल से अगर हम पी ओ एम एक राइट एंगल ट्रायंगल है, यहाँ से हम लोग अगर कैलकुलेट करें O M by O P, ये क्या होगा, तो ओ एम जो है ये हो रहा है बेस और ओ पी जो है ये हो जा रहा है परपेंडी हाइपोटेनस। ये जो है ओ एम ये क्या हो गया, बेस हो गया और ये हो गया हाइपोटेनस। इसी तरह से पी एम ये परपेंडिकुलर हो रहा है, इसका वैल्यू वाई हो गया, इसका वैल्यू एक्स हो गया। तो अगर हम लोग O M by O P करेंगे नहीं बेस बाई हाइपोटेनस, तो क्या होगा, कोस थीटा होगा इस थीटा के हिसाब से, और ओ एम हो जा रहा है एक्स और ओ पी होगा आर, है ना, जो उसका लेंथ है R, O P equal to R है।
तो ये हो गया x by r equal to cos theta. इसी तरह से अगर हम P M by O P करेंगे तो ये हो जाएगा साइन थीटा, ये हो जा रहा है परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, है ना। तो ये पी एम है, इसका जो वैल्यू हो रहा है ये वाई हो रहा है और ओ पी जो है ये आर हो रहा है। तो यहाँ से अगर हम वाई के वैल्यू कैलकुलेट करें, आर यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, y equal to r sine theta, और यहाँ से एक्स कितना हो जाएगा आर कोस थीटा। तो यहाँ से हम देख रहे हैं हमारे पास जो Complex Number है वो एक्स प्लस आई वाई के फॉर्म में था। अब हम एक्स को लिख रहे हैं आर कोस थीटा के फॉर्म में और यहाँ पे लिख रहे हैं वाई को आर साइन थीटा के फॉर्म में, ठीक है। तो अब जो हमारा Complex Number है वो किस तरह चेंज हो जाएगा, complex number x plus i y. अब हम एक्स की जगह क्या पुट करेंगे, आर कोस थीटा, और आई वाई के जगह में पुट करेंगे आर साइन थीटा। यहाँ से जब हम आर कॉमन ले लेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे z equal to r cos theta plus i sine theta. ये जो जेड का एक नया फॉर्म आ गया जहाँ पे हम देख रहे हैं जो Complex Number है यहाँ पे एक आर है, आर क्या चीज़ है, जो Complex Number उसका जो ओरिजिन से जो डिस्टेंस है वो हो गया, और दोनों जगह में जो थीटा, ये थीटा क्या है, ये थीटा जो Complex Number है वो उसका जो आर है वो पॉजिटिव एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से कितना एंगल बना रहा है। तो ये जो फॉर्म है एक नया फॉर्म है Complex Number का, इसी को कहा जाता है polar form of a complex number. तो polar form of complex number जो होता है वो Complex Number में आर और थीटा को यूज़ करके लिखा जाता है, आर और थीटा को यूज़ करके लिखा जाता है। तो उस फॉर्म को हम लोग कहते हैं कॉम्प्ले polar form. तो polar form में जो हम लोग ये लेते हैं वो आर और थीटा को यूज़ करते हैं, यानी एक हो गया आर हो गया जो डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, और थीटा हो गया उसका जो है पॉजिटिव एक्सिस के साथ कितना एंगल बना रहा है वो। तो ठीक है, ये याद रखेंगे। अच्छा, यहाँ से हम कुछ और प्रॉपर्टीज़ देख सकते हैं। एक्स और वाई का वैल्यू हमें मिल गया, x equal to r cos theta, y equal to r sine theta, ठीक है। अगर हम यहाँ से दोनों एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर का वैल्यू अगर निकाले तो क्या होगा, x square plus y square मतलब एक्स स्क्वायर मतलब इसका स्क्वायर करेंगे तो इसका भी स्क्वायर होगा, तो इसका स्क्वायर मतलब r square cos square theta plus y square मतलब वाई की स्क्वायर करेंगे यहाँ भी स्क्वायर होगा, r square sine square theta. अब दोनों से अगर हम आर स्क्वायर कॉमन लेंगे तो होगा cos square theta plus sine square theta. तो cos square theta plus sine square theta का वैल्यू वन हो जाएगा, one into r square r square हो जाएगा। तो क्या मिला हमें, r square equal to x square plus y square. और अगर हम आर का वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो इधर रूट हो जाएगा, प्लस माइनस भी होगा, लेकिन आर चूँकि एक डिस्टेंस है ओरिजिन से, इसलिए हम नेगेटिव वैल्यू नहीं लेंगे, पॉजिटिव लेंगे। तो आर का वैल्यू क्या आएगा, root over x square plus y square, ठीक है। और अगर आप ध्यान देंगे, इससे पहले जब मैंने बताया था मॉडुलस के बारे में, जो Complex Number का मॉडुलस होता है वो यही होता है, x square plus y square का पॉजिटिव रूट। तो ये एक्चुअली में क्या चीज़ है, ये Complex Number का मॉडुलस है। तो इसका मतलब ये हुआ कि आर जो हुआ वो हुआ Complex Number का मॉडुलस, यानी आर इक्वल टू है मॉडुलस, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, मॉडुलस को हमने किस तरह डिनोट किया था, इस तरह लाइन लेकर के जेड लिखा था। तो आर की जगह में हम लोग मॉडुलस ऑफ जेड भी लिख सकते हैं, क्योंकि आर मतलब plus root over x square plus y square होता है। तो ये क्लियर हो गया। तो इसको भी हम बॉक्स में लिख लेंगे ताकि आपको ठीक से समझ में आ जाए, ठीक है। अच्छा, एक और चीज़ हमें मिलेगा, अगर हम y बटा एक्स यहाँ फाइंड आउट करेंगे तो क्या मिलेगा, y बटा एक्स, y मतलब आर साइन थीटा, एक्स मतलब आर कोस थीटा। तो अगर आर आर कैंसिल हो जाएगा तो ये हो जाएगा sine theta by cos theta मतलब टेन थीटा। तो टेन थीटा इक्वल टू क्या हो गया, y by x, therefore tan theta equal to y by x. हमें एक्स और वाई का वैल्यू हमें कॉम्प्लेक्स नंबर से मिल जाएगा, तो उसको अगर हम पुट करेंगे तो फिर टेन थीटा का वैल्यू मिलेगा और फिर वहाँ से हम थीटा का वैल्यू निकाल सकते हैं। तो हम क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे हमने इसका नाम दे दिया इक्वेशन नंबर टू और इसका नाम दिया इक्वेशन नंबर थ्री। टू से हमें क्या मिलेगा, एक्स और वाई का वैल्यू तो हमें पता हो रहेगा, कॉम्प्लेक्स नंबर में दिया रहता है एक्स और वाई का वैल्यू, तो यहाँ से हमें उसका जो है आर का वैल्यू मिल जाएगा, यानी मॉडुलस का वैल्यू मिल जाएगा। और यहाँ से जो है हमें tan theta equal to y by x है, यहाँ से जो है हमें, तो मैंने वही बात यहाँ पे लिखा है, we obtain r and theta from equation two and three. Equation two से हमें आर मिल जाएगा, क्यों, एक्स और वाई का वैल्यू पुट करेंगे यहाँ पे तो आर का वैल्यू मिल जाएगा, यानी मॉडुलस मिल जाएगा। और थी जब वो एक्स और वाई का वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो हमें फिर थीटा का वैल्यू मिल जाएगा, ठीक है। तो ये था टोटल polar form के बारे में। अच्छा, आर इक्वल टू क्या आ गया, मोड जेड, यानी मॉडुलस, जेड का मॉडुलस। तो अब हम यहाँ पे ये जो polar form है यहाँ पर भी हम आर के जगह में मोड जेड पुट कर सकते हैं, और उसके साथ साथ यहाँ पर भी आर के जगह में मोड जेड और यहाँ भी आर के जगह में मोड जेड पुट कर सकते हैं, जो कि हम आगे करने वाले हैं, ठीक है। तो इसके प्लेस में हम मोड जेड यूज़ कर सकते हैं, यहाँ भी मोड जेड यूज़ कर सकते हैं, आर भी लिख सकते हैं, मोड जेड भी लिख सकते हैं, ठीक है, सभी ठीक है। तो अब हम आ जाएंगे Amplitude या Argument के डेफिनेशन पे, Amplitude और Argument of a complex number. तो अभी अभी जो मैंने polar form बताया वहाँ पे मैंने जो एंगल बताया थीटा, इस एंगल थीटा को ही कहा जाता है उस कॉम्प्लेक्स नंबर का Amplitude या Argument कहा जाता है, ठीक है। तो मान लीजिए let z equal to x plus i y be a non zero complex number, यानी कॉम्प्लेक्स नंबर हम जो भी लेंगे आमतौर पे जीरो भी कॉम्प्लेक्स नंबर है, लेकिन हम लोग कोई भी कॉम्प्लेक्स नंबर आमतौर पे जीरो नहीं लेते हैं, नॉन जीरो कॉम्प्लेक्स नंबर लेते हैं। तो मान लीजिए अगर जेड एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, then the value of theta Satisfying these two equation, जो कि अभी अभी हमने क्या लिखा था, x equal to r cos theta और y equal to r sine theta. तो वो थीटा जो होगा वो इन दोनों इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, मीन्स इसको हमने नंबर वन नाम दे दिया है। तो थीटा का वो वैल्यू जो इन दोनों को सेटिस्फाई करेगा is called the amplitude और argument of z and is it is denoted by, और इसको डिनोट कैसे करते हैं, M capital A M P, amplitude of Z और Argument ऑफ जेड, इस तरह से लिखा जाता है, ठीक है। तो that is हम क्या बोल सकते हैं, amplitude of z equal to theta या argument of z equal to theta, ठीक है। तो थीटा का वैल्यू जो यानी जो एंग, जो एंग, एंगल है, वो एंगल का वैल्यू जो इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आएगा उसी को हम लोग, या फिर tan theta equal to y by x जो है उसको सॉल्व करके आएगा, उसी को हम क्या बोलेंगे, Amplitude या Argument बोलेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट नोट है, वो ये है कि ये जो इक्वेशन वन है, ये since equation one is satisfied by infinitely many values of theta. अब यहाँ पे जब इन दोनों का आप सॉल्व करेंगे थीटा का वैल्यू मिलेगा, या फिर यहाँ से भी आप देख सकते हो वाई बाई एक्स करेंगे टेन थीटा आएगा। तो जो tan theta equal to y by x है, वहाँ से अगर हम सॉल्व करेंगे तो टेन थीटा का जो वैल्यू आएगा तो वो एक से ज़्यादा वैल्यू आएगा, बहुत सारा वैल्यू आ सकता है। या आप आगे ट्रिग्नोमेट्री के चैप्टर में जो मैंने बताया है कि ट्रिग्नोमेट्री में जब हम लोग एक इक्वेशन को सॉल्व करते हैं तो थीटा का बहुत सारा वैल्यू आ सकता है, यानी जो एंगल है उसका बहुत सारा वैल्यू आ सकता है। तो जब एंगल थीटा का बहुत सारा वैल्यू आ सका मतलब बहुत सारा Amplitude, बहुत सारा Argument हो सकता है। So there are infinite number of amplitudes of z. जो Complex Number जेड उसका बहुत सारा Amplitude होगा या बहुत सारा Argument होगा, ठीक है। अब हम बात करेंगे प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ Amplitude और Argument, जो हमारा मेन पॉइंट है कि Amplitude या Argument का प्रिंसिपल वैल्यू किसे कहेंगे। तो देखिए प्रिंसिपल वैल्यू क्या, हमें जैसे अभी पता चला कि थीटा बहुत सारा वैल्यू हो सकता है थीटा का, ठीक है। लेकिन अगर हम थीटा का ऐसा वैल्यू ले जो कि माइनस पाई से पाई के बीच में हो, if you take the value of theta between minus pi to pi, that is इस तरह से कि थीटा माइनस पाई से बड़ा होगा लेकिन पाई के इक्वल या उससे छोटा होगा। अगर हम थीटा का ऐसा वैल्यू लेते हैं then this theta is called the principal value of amplitude और Argument, तब इस थीटा को बोला जाएगा प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ Amplitude, ठीक है। जब ये थीटा क्या होगा, माइनस पाई से बड़ा और पाई से छोटा या उसके इक्वल होगा, यानी इस, इस, इस रेंज के अंदर होगा अगर थीटा, ठीक है, तब उसको बोला जाएगा प्रिंसिपल वैल्यू ऑफ Amplitude और उसको डिनोट किया जाता है small A M P Amplitude जेड और Argument जेड ध्यान देना है, फ़र्क है इन दोनों के लिखने में। यहाँ पर मैंने यूज़ किया Amplitude जेड यहाँ पे ए को मैंने स्मॉल यूज़ किया है। ये प्रिंसिपल वैल्यू के लिए यूज़ होता है, या Argument जेड ये प्रिंसिपल वैल्यू के लिए यूज़ होता है। और यहाँ पे और उसमें फ़र्क क्या है कि वो जो कैपिटल Amplitude जेड या Argument जेड उसमें थीटा का बहुत सारा वैल्यू आएगा। लेकिन इसमें जो है थीटा का सिर्फ़ जो वैल्यू आएगा वो इस रेंज के अंदर आएगा, ठीक है? और यहाँ पे हमें नोट याद रखना कि ये जो वैल्यू होगा थीटा का, जो कि जिसको हम बोल रहे हैं प्रिंसिपल वैल्यू, ये यूनिक होगा। यूनिक होनी यानी एक ही वैल्यू होगा, ठीक है? ये बहुत सारा वैल्यू नहीं होगा। इस रेंज के अंदर जो थीटा आएगा वो एक ही होगा। सो नोट नंबर वन कि principal value of amplitude is unique, जो प्रिंसिपल वैल्यू आएगा वो यूनिक होगा, ठीक है? यानी एक ही होगा। और generally amplitude of a complex number means its principal value if nothing is mentioned. यानी अगर क्वेश्चन में ये बोलता है कि Amplitude निकालो Complex Number का या Argument निकालो Complex Number का, तो हम कौन सा निकालेंगे? जो जो मैंने पहले Amplitude का डेफिनेशन वो निकालना है ना प्रिंसिपल वैल्यू निकालना है? तो जब कुछ लिखा नहीं रहेगा क्वेश्चन में तो हम लोग आमतौर पे प्रिंसिपल वैल्यू ही समझते हैं, ठीक है? तो प्रिंसिपल वैल्यू ही निकालने के लिए एग्जाम में देता है, क्वेश्चन में देता है, ठीक है? अच्छा, इन दोनों Amplitude में क्या रिश्ता है, क्या इनमें रिलेशन है? तो देखिए, जो कैपिटल Amplitude यानी बहुत सारा जिसमें वैल्यू आएगा वो क्या है, जो प्रिंसिपल वैल्यू है उसमें टू एन पाई ऐड करके आता है। एन मतलब कोई भी इंटीजर है, एन अगर वन लीजिएगा तो टू पाई हो जाएगा, एन इक्वल टू टू लेंगे तो two into two four pi हो जाएगा। तो ये जो प्रिंसिपल वैल्यू ये वाला है उसमें two pi four pi three pi इस तरह ऐड कर करके, और नेगेटिव भी हो सकता है। मैं एन अगर माइनस वन लेंगे तो माइनस टू पाई माइनस इस तरह से ऐड कर करके या माइनस कर करके आता है, ठीक है, Amplitude. अच्छा, जो हमने लिखा था जेड, जेड हमने क्या लिखा था अभी Polar Form में, z equal to r cos theta plus i sine theta, ठीक है। तो आर क्या होता है, मोड जेड होता है, यानी जेड का मॉडुलस वैल्यू होता है। और थीटा जो है, अगर थीटा अगर हम ये प्रिंसिपल वैल्यू लेते हैं, प्रिंसिपल वैल्यू लेते हैं, तो अब यहाँ पे देखेंगे ये जो है ये मॉडुलस से आर क्या है, मॉडुलस है, और थीटा है Argument है। तो इस फॉर्म को, जेड का इस फॉर्म को हम लोग Polar Form भी बोलते हैं, और अब हम लोग इसको हम लोग मॉडुलस Amplitude फॉर्म भी बोलते हैं, ठीक है, modulus amplitude form of z. और थीटा का रेंज, क्योंकि ये Argument जेड है यानी Amplitude प्रिंसिपल वैल्यू है, तो थीटा का रेंज क्या होगा, माइनस पाई से ये बड़ा होगा और पाई के इक्वल या उससे छोटा होगा, ठीक है। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, मॉडुलस Amplitude फॉर्म, जो हमें आगे लिखने के लिए भी देगा क्वेश्चन में। तो ये जो था ये Amplitude या Argument का मेन मेन था। अब थोड़ा हम आगे आते हैं।
तो मान लीजिए Complex Number जेड है, उसका जो प्रिंसिपल वैल्यू यानी Argument है, प्रिंसिपल Argument है या Amplitude वो अगर थीटा है, यानी थीटा का रेंज क्या होगा, माइनस पाई से पाई। अच्छा, जो Complex Number है उसको हम लोग निकाल सकते हैं कि वो कौन से क्वाड्रेंट में है। अगर जेड पहला क्वाड्रेंट में होता है तो पहला क्वाड्रेंट में अगर होगा तो ये जो थीटा जो है यानी जो प्रिंसिपल वैल्यू है वो जीरो से पाई बाई टू के अंदर होगा। क्यों होगा, देखिए आप यहाँ से समझ सकते हैं, यहाँ जीरो डिग्री होता है, यहाँ पाई बाई टू होता है, यहाँ तक है ना नाइन्टी होता है पाई बाई टू। तो अगर पहला क्वाड्रेंट में पॉइंट होगा तो वो थीटा जीरो से पाई बाई टू के अंदर ही होगा, है ना, इस तरह से। अगर जो Complex Number वो सेकेंड क्वाड्रेंट में है, सेकेंड क्वाड्रेंट में यानी यहाँ पर अगर है तो जो थीटा होगा वो किसके बीच में होगा, वो हो जाएगा पाई बाई टू से पाई के बीच में, क्योंकि यहाँ पर तक पाई बाई टू, यहाँ से आगे जाएंगे तो पाई तक होगा, ठीक है, इस तरह से। अगर वो थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो थर्ड क्वाड्रेंट में अगर होता है जेड तो जो थीटा होता है वो माइनस पाई से माइनस पाई बाई टू के बीच में होगा। यानी इस, इस टाइम हम लोग क्या करते हैं, नीचे तरफ से हम लोग इसको कैलकुलेट करते हैं, यानी क्लॉकवाइज। क्यों करते हैं मैं आगे बताऊंगा कि यहाँ माइनस पाई से इधर से अगर हम कैलकुलेट करेंगे तो यहाँ से यहाँ माइनस पाई बाई टू होगा, इधर से इधर जाएंगे तो माइनस पाई होगा। तो थर्ड क्वाड्रेंट में होने से minus pi, minus pi by two से माइनस पाई से माइनस पाई बाई टू के बीच में होगा थीटा। अच्छा, ये हम क्यों करते हैं इसका मैं एक रीज़न बता दूं कि जो हम लोग प्रिंसिपल वैल्यू निकालते हैं यानी जो थीटा निकालते हैं तो प्रिंसिपल में ये होता है कि हम लोग जो है ये इस तरफ से या इस तरफ से एंगल को हम लोग मेज़र करते हैं। तो जिस तरफ से एंगल हमारा सामने पड़ता है हम लोग उसी तरफ से मेज़र करते हैं। हम आगे देखेंगे कि अगर हम इधर से मेज़र करने में हमें जल्दी मेज़र होता है यानी कम एंगल होता है तो हम उसी को हम लोग लेते हैं, ठीक है। अगर इधर से कैलकुलेट करने में एंगल छोटा होगा तो इधर से कैलकुलेट करेंगे, और अगर इधर से एंगल वो जो एंगल मिल रहा है छोटा होगा तो इधर से कैलकुलेट किया जाता है। इस वजह से ये होता है। तो थीटा माइनस पाई से माइनस पाई से माइनस पाई बाई टू के बीच में होगा जब जेड थर्ड क्वाड्रेंट में होगा। और अगर जेड फोर्थ फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा तो इधर से मेजर करने में जल्दी होगा, तो फिर वो जो होगा माइनस पाई बाई टू से जीरो के बीच में होगा। ये माइनस पाई बाई टू ये जीरो के बीच में होगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इसका डिस्कशन था, अभी हम लोग देख भी लेंगे। तो मान लीजिए हमें एग्जाम्पल के तौर पे फाइंड द Amplitude और Argument of these and these, दो Complex Number दिया है, इसका हमें Amplitude या Argument फाइंड आउट करना है, ठीक है। किस तरह से हम करेंगे, आ, तो पहला जो है ये Complex Number है रूट थ्री प्लस आई, इसको हम लोग इस तरह से लिख लेंगे ऑर्डर पेयर के फॉर्म में। ये हो गया एक्स और यहाँ आई के साथ कौन सा नंबर है, वन है, तो ये हो गया वन, तो ये हो गया एक्स और ये हो गया वाई, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं दोनों पॉजिटिव है, दोनों पॉजिटिव है तो फिर ये कौन से क्वाड्रेंट में होगा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा, which lies in the first quadrant, ठीक है। तो अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में होगा हेंस if argument अब हम क्या करेंगे, इसका Argument हमें निकालना है तो Argument को यानी Argument जेड वन इसको हम लोग थीटा मान लेंगे, ठीक है? थीटा मान लेंगे तो टेन थीटा क्या होगा? वाई बाई एक्स होगा, है ना? तो जैसा कि हमने टेन थीटा का वैल्यू अभी निकाला था वाई बाई एक्स तो वाई के जगह में हो जाएगा वन और जी एक्स के जगह में हो जाएगा रूट थ्री। तो ये तो हो गया, ये टेन थीटा हो गया वन बाई रूट थ्री, लेकिन ये कौन से क्वाड्रेंट में है? फर्स्ट क्वाड्रेंट में। फर्स्ट क्वाड्रेंट में जो थीटा होगा वो जीरो से पाई बाई टू के बीच में होगा, जैसे मैंने अभी लिखा था जीरो से पाई बाई टू के बीच में होगा। तो जीरो से पाई बाई टू के यानी tan theta equal to one by root three का जो है यहाँ थीटा कौन सा वैल्यू होगा? Tan one by root three यानी पाई बाई सिक्स होगा। लेकिन यहाँ से जब हम सॉल्व करेंगे तो थीटा पाई बाई सिक्स के अलावा और भी बहुत सारा थीटा आएगा, ठीक है, बहुत सारा थीटा आएगा। लेकिन हमें कौन सा लेना है? हमें लेना है वो थीटा जो जीरो से पाई बाई टू के बीच में होगा। तो जीरो से पाई बाई टू के बीच में पाई बाई सिक्स आता है बिल्कुल, ठीक है। तो ये सेटिस्फाई हो रहा है, यानी जो आर थीटा का वैल्यू पाई बाई सिक्स ही होगा, यानी जो Argument जेड वन होगा जी थीटा का वैल्यू जो होगा वो पाई बाई सिक्स ही होगा, ओके। अब जो दूसरा क्वेश्चन है z two equal to minus one minus i root three, तो इसको भी अगर हम ऑर्डर पेयर में लिखेंगे तो ये हो गया माइनस वन कॉमा ये हो जाएगा आई को छोड़ के माइनस रूट थ्री, है ना, ये हो गया एक्स, ये हो गया वाई। आप देख सकते हैं दोनों नेगेटिव है तो कौन से क्वाड्रेंट में होता है ये पॉइंट? ये थर्ड क्वाड्रेंट में होता है, which lies in third quadrant. ये समझ में आ गया कौन से क्वाड्रेंट में है, और वो ऐसे भी देख के आप समझ सकते हैं, ठीक है। Argument, अभी इसका हमें Argument निकालना है तो Argument यानी इसका एंगल निकालना है तो हम थीटा मान लेंगे उसको, टेन थीटा निकालेंगे, टेन थीटा क्या होगा वाई बाई एक्स, ये वाई हो गया माइनस रूट थ्री और नीचे हो गया एक्स माइनस वन, ये माइनस कैंसिल हो जाएगा रूट थ्री, रूट थ्री यानी टेन कितना हो जाएगा पाई बाई थ्री, यानी ये हो जाएगा टेन सिक्सटी का वैल्यू पाई बाई थ्री हो जाएगा। अब अगर दोनों तरफ से हम कंपेयर करेंगे थीटा कितना गया पाई बाई थ्री, लेकिन ये जो है ना जो Complex Number ये कौन से क्वाड्रेंट में, थर्ड क्वाड्रेंट में। थर्ड क्वाड्रेंट के बारे में मैंने लिखा जो प्रिंसिपल वैल्यू होगा थीटा वो माइनस पाई से बड़ा होगा लेकिन माइनस पाई बाई टू से छोटा होगा। तो हमें ये थीटा जो है ये तो माइनस पाई से बड़ा या माइनस पाई बाई टू से छोटा नहीं है, तो हमें इसको सही से लिखना पड़ेगा कि हम यहाँ पे ये टेन पाई बाई थ्री नहीं ले सकते, हमें जो ट्रिग्नोमेट्री में हमने सीखा है उस तरह से हमें लिखना पड़ेगा, पाई माइनस करके या माइनस पाई बाई करके, तो इसमें कन्फ्यूज़न हो सकता है। इसके लिए मैं एक शॉर्ट ट्रिक बता देता हूँ, ये शॉर्ट ट्रिक आप बार बार यूज़ कर सकते हैं। उसमें ये है कि आप देख ले कि जो Complex Number है कौन से क्वाड्रेंट में है, और क्वाड्रेंट में है उससे करने से पहले आप क्या करेंगे, टेन थीटा का वैल्यू निकालेंगे जिसमें आप वाई बाई एक्स लेंगे, इसका मॉड वैल्यू निकालेंगे। मॉड वैल्यू जो है ये Complex Number वाला मोड नहीं, बल्कि इस मोड का मतलब ये होता है कि ये मोड क्या करता है, नेगेटिव वैल्यू को भी पॉजिटिव में चेंज कर देता है। अगर हमें माइनस मिलता है कोई नंबर तो वो प्लस में चेंज हो जाएगा। ये मोड का काम है जो आगे आप इसी एल्जेब्रा में आगे इंटीजर रियल नंबर के बारे में पढ़ेंगे तो वहाँ पे आप मोड के बारे में जानेंगे। तो इसको मैं दिखा दूँगा कैसे होता है। तो पहले हम टेन थीटा का वैल्यू निकालेंगे, जैसे यहाँ थीटा आ गया पाई बाई थ्री। उसके बाद ये ट्रिक है कि वो कौन से क्वाड्रेंट में, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में थीटा होता है तो जो वैल्यू आएगा वहीं रहेगा, ठीक है। थीटा अगर जो भी आएगा, अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में पॉइंट है तो वहीं वैल्यू रहेगा। अगर वो सेकेंड क्वाड्रेंट में अगर वो थी पॉइंट है तो फिर Argument होगा पाई माइनस थीटा, ठीक है। थीटा का वैल्यू जो आएगा Argument होगा पाई माइनस थीटा। अगर थर्ड क्वाड्रेंट में पॉइंट है तो Argument होगा माइनस पाई प्लस थीटा, और अगर फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा तो माइनस थीटा। यहाँ थीटा है तो यहाँ माइनस थीटा, और यहाँ पे पाई माइनस थीटा। यहाँ पे इधर से अगर चलेंगे ना नीचे से क्लॉकवाइज तो ये इधर होगा तो माइनस पाई प्लस थीटा होगा। ये शॉर्ट ट्रिक कैसे आया थोड़ा सा इसके बारे में मैं बता दे रहा हूँ। मान लीजिए स्टूडेंट जो पॉइंट है वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है, पॉइंट क्या है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। तो फर्स्ट क्वाड्रेंट में अगर है तो ये हम जब ऐड करेंगे तो ये जो एंगल आएगा है ना, ये ये हमारा, अगर हम इस तरफ से इसको देखें तो ये हमारा एक एंटी क्लॉकवाइज में हम ये जल्दी पहुंच रहे हैं। लेकिन अगर हम इसको यहाँ अप्रोच करना चाहिए, इधर से घूम के इधर से आए अगर हम, तो हमें ज़्यादा इसमें क्या होना करना पड़ रहा है, ज़्यादा हमें एंगल मेज़र करना पड़ रहा है। लेकिन इधर से हम जल्दी कर पा रहे हैं तो ये होगा हमारा प्रिंसिपल वैल्यू। यानी जब अगर पॉइंट अगर फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो जो वैल्यू आएगा थीटा का वही होगा उसका प्रिंसिपल वैल्यू, ठीक है। मान लीजिए पॉइंट अगर सेकेंड क्वाड्रेंट में है, मान लीजिए यहाँ पॉइंट है सेकेंड क्वाड्रेंट में, तो इस तरह से अगर हम करेंगे ये हो गया थीटा, ठीक है। तो अब हमें मेज़र करना पड़ता है क्या प्रिंसिपल वैल्यू हमें मेज़र करना पड़ता है हमेशा ये पॉजिटिव एक्स एक्सिस से, पॉजिटिव एक्स एक्सिस से हमें मेज़र करना पड़ता है। तो अगर हम इधर से मेज़र करेंगे यहाँ से यहाँ तक, ये होता है हमारा प्रिंसिपल वैल्यू, यहाँ से यहाँ तक ये प्रिंसिपल वैल्यू होगा, ये जहाँ तक मिलेगा। तो यहाँ से अगर यहाँ तक पहुँचते हैं और अगर इस तरफ से क्लॉकवाइज में हम यहाँ से यहाँ पहुँचना चाहें, अब देख के समझ सकते हैं कि किधर से ज़्यादा आपको नापना पड़ रहा है एंगल। इधर से नापेंगे तो आपको ये एट्टी वन एट्टी के बाद और जाना पड़ रहा है तब यहाँ तक पहुँच रहे, इस लाइन तक पहुँचना है। इधर से क्या हो रहा है, जल्दी हो जा रहा है, ठीक है। तो हम इसको यूज़ करेंगे, ये होगा हमारा प्रिंसिपल वैल्यू। और ये कितना होगा, यहाँ से यहाँ तक पाई है, यहाँ से यहाँ तक पाई है, और इसको पाई में से ये थीटा माइनस हो जाएगा तो ये बाकी आ जाएगा, तो फिर ये कितना हो जाएगा पाई माइनस थीटा। तो जब सेकेंड क्वाड्रेंट में होगा वो पॉइंट तो प्रिंसिपल वैल्यू होगा पाई माइनस, यहाँ से यहाँ तक ये पाई माइनस थीटा हो रहा है, यही हमारा प्रिंसिपल वैल्यू होगा। समझ में आया। अगर पॉइंट थर्ड क्वाड्रेंट में है, मान लीजिए थर्ड क्वाड्रेंट में पॉइंट है, इस तरह से होगा, तो ये होगा एंगल थीटा थर्ड क्वाड्रेंट में, अब हम यहाँ से देखें, अगर हम इस लाइन तक पहुँचना है, इधर से अगर हम चलेंगे यहाँ से यहाँ तक, जितना हमें चलना पड़ रहा है, इधर से अगर हम इस लाइन तक पहुँचेंगे तो जल्दी पहुँचेंगे इस तरफ से। तो हम क्या करेंगे, हम इधर वाला रूट यूज़ करेंगे क्योंकि इधर से हमें ज़्यादा लेट होगा। तो इधर से यूज़ जब, जब हम जाएंगे तो यहाँ से हम जब एंगल इस तरफ से ले रहे क्लॉकवाइज तो क्या होता है, नेगेटिव एंगल बनता है। तो यहाँ से पहले हम यहाँ तक लेंगे, यहाँ से यहाँ क्या होगा, माइनस पाई होगा, और फिर उससे हम और पाई इधर आ जाएंगे, यानी पाई उसमें कम है, ये इस तरफ आ रहे तो क्लॉकवाइज यानी सॉरी एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है तो ये प्लस एंगल होगा, इधर से इधर जा रहे हैं तो माइनस एंगल होगा, माइनस पाई, और फिर इधर थोड़ा सा आएंगे तब ना यहाँ तक आएगा, तो ये हो जाएगा, इधर आएंगे तो प्लस एंगल होगा, प्लस थीटा, ठीक है। और अगर मान लीजिए फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉइंट हुआ तो फोर्थ क्वाड्रेंट में आप समझ सकते हैं कि यहाँ से चलना है, ये, ये एंगल थीटा होगा और ये नीचे एंगल हो रहा है तो ये माइनस, ये थीटा एंगल हुआ। अब अगर हम इधर से घूम के जाएंगे तो लेट होगा, इधर से सामने पड़ेगा यहाँ से, तो यही वाला यूज़ करेंगे। और ये कैसा एंगल है, ये क्लॉकवाइज हो रहा है तो ये माइनस थीटा होगा, नहीं नेगेटिव एंगल होगा। तो ये है इसका पूरा ट्रिक का आ, मेन मतलब कि क्या हो रहा है कि हमें क्या करना होता है, प्रिंसिपल वैल्यू में हमें शॉर्ट डिस्टेंस वाला एंगल लेना पड़ता है, तो यही इसका ट्रिक है। तो हम भी यहाँ पे क्या किए, टेन थीटा का वैल्यू आ गया था theta pi by three, theta का वैल्यू आ गया था। अब ये कौन सा क्वाड्रेंट में पॉइंट है, थर्ड क्वाड्रेंट में, तो थर्ड क्वाड्रेंट में होगा तो क्या करना, माइनस पाई प्लस थीटा, तो Argument होगा माइनस पाई प्लस थीटा का वैल्यू आया पाई बाई थ्री। तो इसका हम जब एलसीएम लेके देखेंगे minus three pi plus pi minus two pi by three, ये हो गया इसका प्रिंसिपल वैल्यू यानी Argument ऑफ जेड टू, ठीक है। हम लोग और भी दो पॉइंट का Argument लेते हैं। चले, ये Complex Number है, ये Complex Number है, इसका सॉल्यूशन देखिए z equal to minus three plus three i, इस तरह polar form में होगा। कौन से क्वाड्रेंट में हो रहा है ये, माइनस थ्री थ्री, पहला वाला एक्स और ये वाई, ये नेगेटिव ये पॉजिटिव, सेकंड क्वाड्रेंट में होगा, है ना। तो हम पहले क्या कर लेंगे, टेन थीटा निकालेंगे। आप जे उसको argument z equal to theta मान ले या नहीं भी मानेंगे तो चलेगा। टेन थीटा इक्वल टू हम यहाँ पे मॉड वैल्यू लेंगे वाई बाई एक्स, वाई हो गया थ्री और एक्स हो गया माइनस थ्री, तो मॉड वैल्यू क्या है, तो ये तीन तीन कटेगा, माइनस वन होगा, लेकिन ये जो मॉड वैल्यू लेते तो वो नेगेटिव को भी पॉजिटिव में चेंज कर देता है, तो ये माइनस वन जो आएगा यहाँ पे वो प्लस वन में चेंज हो जाएगा। तो tan theta equal to one, यानी वन कितना का वैल्यू था, टेन फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है, तो थीटा कितना जगह पाई बाई फोर यानी फोर्टी फाइव, ठीक है। तो Argument ऑफ जेड क्या होगा कि ये थीटा का वैल्यू मिल गया और ये सेकंड क्वाड्रेंट में ये पॉइंट, तो सेकंड क्वाड्रेंट में हम क्या करेंगे, पाई माइनस थीटा करेंगे, तो पाई माइनस थीटा यानी पाई बाई फोर, ये जो आया थ्री पाई बाई फोर, ये हो गया इसका Argument, ठीक है।
तो जो चौथा है वो है one minus root three i, यानी one comma minus root three, है ना, आई को छोड़ के ये माइनस रूट थ्री आ रहा। तो ये कौन से क्वाड्रेंट में, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में ये पॉइंट है ना, पहला वाला पॉजिटिव दूसरा वाला नेगेटिव। टेन थीटा निकालेंगे वाई बाई एक्स का मोड यानी minus root three by one. ये आप डायरेक्ट यहाँ से देख के भी समझ सकते हैं, ये वाला बाई ये वाला होगा, ये माइनस बाई ये वाला, तो ये हो जाएगा रूट थ्री हो जाएगा क्योंकि मोड में माइनस प्लस में चेंज हो जाता है। तो टेन थीटा आया रूट थ्री मतलब टेन थीटा का वैल्यू कितना होगा, सिक्सटी होगा ना, पाई बाई थ्री होगा। अब थीटा जो आया पाई बाई थ्री तो Argument ऑफ जेड क्या होगा, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, तो जो थीटा आएगा बस उसमें नेगेटिव साइन लगा देना है। तो ये minus pi by three, theta आया पाई बाई थ्री तो Argument जेड होगा माइनस पाई बाई थ्री। समझ में आ गया? तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं Argument. अब बुक में Argument का कुछ प्रॉपर्टी दिया है जिसमें दो प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है। अब वो है कि मान लीजिए दो अलग अलग Complex Number है, Complex Number जेड वन एक Complex Number, दूसरा है जेड टू, इन दोनों को हम इंटू किए, इंटू के फॉर्म में लिखा हुआ उसका Argument हमें निकालने के लिए कहा। तो Z one into Z two, दो Complex Number का प्रोडक्ट का Argument क्या होगा, तो argument of Z one plus argument of Z two, दोनों का हम क्या करेंगे Argument अलग अलग निकालेंगे, उसको प्लस कर देंगे और प्लस एक इंटीजर होगा एम होगा। ये एम क्या होता है, ये एम होता है या तो जीरो या तो टू पाई या तो माइनस टू पाई, ये क्यों होता है मैं बता दूंगा। और अगर argument Z one by Z two निकालना है, यानी दो Complex Number का डिवाइड दिया रहेगा, क्वोशेंट दिया रहेगा, इसका Argument क्या होगा, तो इसका Argument होगा argument of Z one minus argument of Z two plus M. तो बिल्कुल समझ में आने वाला है कि अगर दो नंबर ए इंटू में है तो उसका Argument को प्लस कर देना है और दो नंबर का डिवाइड में तो उसका Argument को माइनस कर देना है और साथ में प्लस एम। ये एम क्या होता है, ये एम होता है एडजस्ट करने के लिए। क्या कि जब हम इसका Argument निकाल रहे हैं तो Argument अगर निकालने से हम ये देखते हैं कि वो उसके रेंज से बाहर चला जा रहा है तो फिर हमें उसमें प्लस और माइनस कुछ करना पड़ता है ताकि वो उसके रेंज के अंदर आ जाए, क्योंकि Argument, Argument का रेंज हमें पता है कि जो थीटा है वो उसका रेंज होना चाहिए माइनस पाई से बड़ा और लेस इक्वल टू पाई, इसके बीच में Argument का वैल्यू होता है जो प्रिंसिपल Argument है। तो उस रेंज से अगर ये बाहर चला जाता है, मान लीजिए जा इससे कम हो गया या ज़्यादा हो गया, अगर, अ, सेम रहा इसके अंदर ही रहा तो एम जीरो ले लेंगे। अगर वो जो है पाई से ज़्यादा हो जाता है तो वहाँ पे हमें माइनस करना पड़ता है, माइनस टू पाई करना पड़ता है। अगर वो जो है माइनस टू पाई से बड़ा है लेकिन माइनस पाई से छोटा होता है तो हमें वहाँ पे ऐड करना पड़ता है। जस्ट वो चीज़ यहाँ पे मैंने लिखा है कि इन दोनों का प्रोडक्ट का Argument, दोनों का अलग अलग Argument का प्लस सेम होगा। कब होगा, जब ये जो वैल्यू आएगा वो इस रेंज के अंदर होगा, माइनस पाई से पाई के अंदर होगा, तो हमें कुछ एम के जगह जीरो लेना है, यानी दोनों सेम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लीजिए कि ये जो दोनों का प्लस करके Argument अगर ये माइनस टू पाई से बड़ा हुआ और माइनस पाई से छोटा हुआ, इसके बीच में रहा, तो फिर हमें Argument में क्या करना पड़ेगा, माइनस टू पाई से बड़ा हो रहा है और माइनस पाई से छोटा हो रहा है, तो हमें प्लस टू उसमें टू पाई ऐड करना पड़ता है। और अगर ये वैल्यू जो Argument हम देख रहे हैं दोनों का प्लस करके पाई से बड़ा हो जा रहा है, पाई से बड़ा हो जा रहा है लेकिन टू पाई से छोटा हो रहा है, तो पाई से तो बड़ा नहीं होना चाहिए। Argument में क्या है कि वो पाई से छोटा या उसके बराबर होगा, उससे बड़ा नहीं हो सकता। तो अगर बड़ा हो जाता है इन दोनों को ऐड करके तो फिर हमें टू पाई माइनस करना पड़ता है उसमें से। अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे, हमें क्लियर हो जाएगा। तो ये देखें, find the argument of this and this. यहाँ देख सकते हैं दो Complex Number आपस में इंटू है, तो इसको मान लेंगे जेड वन, इसको मान लेंगे जेड टू, यहाँ डिवाइड है, इसको मान लेंगे जेड वन, इसको मान लेंगे जेड टू। तो इसका हमें, इस पूरे का हमें Argument निकालना है। तो इसका पूरे का Argument हम कैसे निकालेंगे, हम इसको मान लेंगे जेड वन, इसको मान लेंगे जेड टू, तो हम अलग अलग Argument निकालेंगे, क्योंकि अभी हमने फॉर्मूला जान लिया कि इसका Argument निकालना माने इसका Argument प्लस इसका Argument है ना। तो इसका Argument हम निकालेंगे, इसका Argument अभी जैसे मैंने बताया था एग्जाम्पल, तो इसको आप निकाल के खुद से देखिएगा, क्योंकि ये one comma one first quadrant में आएगा और फिर टेन थीटा निकाले और फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो फिर जो भी आएगा वही सेम वैल्यू होगा, तो ये पाई बाई फोर होगा, क्योंकि वन बाई वन वन होगा और tan theta equal to one मतलब पाई बाई फोर होगा, है ना, पैंतालीस डिग्री होगा। इस तरह इसको निकालेंगे Argument ऑफ जेड टू, ये पाई बाई सिक्स होगा, क्यों यहाँ y one by root three होगा, वन बाई रूट थ्री और फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो पाई बाई सिक्स होगा, टेन थर्टी डिग्री होगा। अब हम क्या कर लेंगे, इन दोनों को ऐड कर लेंगे, argument of Z one argument Z two, दोनों को ऐड करके देखें क्या हो रहा है। ये दोनों ऐड होगा, argument Z one pi by four, argument Z two pi by six है। ऐड करके ये आएगा एलसीएम लेके कितना गया five pi by twelve. Five pi by twelve जो है ये इस रेंज के अंदर है, माइनस पाई से, पाई से छोटा है, है ना, ऊपर में पाँच नीचे बारह है, तो ये वैल्यू जो है ये एक से छोटा है, मतलब एक से छोटा मतलब ये टोटल वैल्यू जो है वो पाई से छोटा होगा, तो पाई से ये पूरा वैल्यू पाई से छोटा है, तो पाई से छोटा मतलब ठीक रेंज के अंदर आ गया, तो फिर हमें कुछ नहीं करना है। जो इन दोनों का Argument होगा, argument of Z one comma Z two, मतलब ये इन दोनों का प्रोडक्ट का Argument क्या होगा, सेम होगा, एम जीरो हो जाएगा। Argument of Z one plus argument of Z two, यानी जो हमारा प्लस करके आया वही same five pi by twelve होगा, ठीक है। जो दूसरा क्वेश्चन है उसमें हम जेड वन मानेंगे ये ऊपर वाला जो है और जेड टू इसको नीचे वाला, ये न्यूमरेटर वाला डिनोमिनेटर वाला। ये देखिए ये माइनस वन कोमा वन होगा यहाँ, और ये हो जाएगा one comma minus root three. ये कौन से क्वाड्रेंट में है, ये सेकंड क्वाड्रेंट में है, ये कौन से क्वाड्रेंट में है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है, है ना। तो इसको हम लोग टेन थीटा टेन थीटा निकालेंगे, टेन वाई बाई एक्स, तो कितना होगा, अच्छा यहाँ पे मैंने इस तरह का लिया, इस तरह नहीं, या टेन थीटा इक्वल टू मुझे लिखना था, और टेन थीटा इक्वल टू ये आ गया, ये वन होगा माइनस वन होगा तो ये मॉड है इसलिए प्लस में चेंज हो जाएगा, ठीक है।
ये tan pi five, tan pi by four होगा तो थीटा कितना आ गया यहाँ पे, थीटा आ गया पाई बाई फोर। और यहाँ भी उसी तरह tan theta equal to this equal to tan root three होगा, यानी टेन पाई बाई थ्री। तो थीटा कितना आ गया, पाई बाई थ्री आ गया, ठीक है। अब तब Argument ऑफ जेड वन कितना होगा इसका Argument, तो ये थीटा आ गया, ये कौन से क्वाड्रेंट में, सेकेंड क्वाड्रेंट, सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होगा, पाई माइनस होगा, पाई माइनस थीटा, तो पाई माइनस थीटा ये हो गया, ये थ्री पाई बाई फोर होगा। अच्छा ये फोर्थ क्वाड्रेंट में है, ये फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा तो फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या होगा, जो थीटा आएगा उसमें माइनस साइन लग जाएगा, बस माइनस पाई बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को माइनस करेंगे, क्यों हमें जो है निकालना है वो है argument of Z one by Z two, उसका निकालना, तो माइनस वैल्यू आएगा, argument of Z one minus argument of Z two, minus करेंगे, Argument ऑफ जेड वन कितना, three pi by four minus argument of Z two minus pi by three, यहाँ माइनस है और यहाँ भी माइनस है, प्लस हो जाएगा। इसका एलसीएम लेंगे, ये आ जाएगा thirteen pi by twelve, thirteen pi by twelve, यही ये जो वैल्यू ये पाई से बड़ा है, आप देख सकते हो ऊपर में तेरह है नीचे बारह है, तो ये वैल्यू पाई से बड़ा हो जा रहा है। तो ये जब इन दोनों का माइनस करके जो वैल्यू पाई से बड़ा आ जाएगा तो फिर हमें क्या करना पड़ेगा, उसमें से टू पाई माइनस करना पड़ेगा। तो अल्टीमेटली Argument हम इसका निकालना, मतलब इसको जेड वन मानना था, इसको जेड टू मानना था, argument of Z one by Z two, formula के हिसाब से क्या होगा, argument of Z one minus Z two, और चूँकि ये पाई से बड़ा है इसलिए माइनस टू पाई करना पड़ेगा। तो ये वैल्यू आ गया हमारा थर्टीन पाई बाई ट्वेल्व, उससे माइनस टू पाई करेंगे, एलसीएम लेके ये आएगा, या माइनस करेंगे minus eleven pi by twelve, तो इस तरह से निकाला जाता है। तो मैंने टोटल हर एक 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 एग्जाम्पल देखे Argument किस तरह निकाला जाता है सिंपल Complex Number का, उसके बाद फिर जो है उनके प्रोडक्ट का, उनका डिवाइड का, क्वोशेंट का, तो मैंने सबका एक एक एग्जाम्पल समझा दिया, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा और अब आप खुद से भी क्वेश्चन Argument वाला सॉल्व कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट वीडियो में मैं आगे Complex Number के रूट वगैरह और, और भी प्रॉपर्टीज़ के बारे में बताऊंगा। Thank you very much for watching. और साथ में स्टूडेंट जो मैंने अभी बताया इसका pdf नोट डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप इसको download करके भी रख सकते हैं।